तो अभी आफ्टरनून हो गई है, हम लोग नहा धो लिए, तैयार हो गए और एकदम ट्रेडिशनल वे में तैयार हुई हूँ। मुझे पता है आप सोच रहे होंगे दीदी ऐसे क्यों तैयार हुई है, तो हम जा रहे हैं मनसा माता के टेम्पल, वैसे तो मैंने आपको बता ही दिया है। और ये देखो मेरा वेट करते करते सो गए, क्योंकि मैंने आपसे बात करने के बाद 10:45 11 बजे कैमरा ऑफ किया था। फिर मैं बैठी थी एडिटिंग पे, क्योंकि और मैंने फटाफट से एक वीडियो मेरा अपलोड कर दिया, निकाल दिया मैंने, इसकी वजह से ना झकझक हो रही थी कैमरा में। तो एक वीडियो मेरा अपलोडिंग पे रखा है, अभी बस अपलोड होने वाला है। यहाँ मुझे 4G का कनेक्शन अच्छा मिल रहा है, बट प्रॉब्लम ये है कि यहाँ तो मैं सिर्फ आज के दिन हूँ, तो जितना भी मैं कोशिश करूँगी, मैं अगर दिवाली का ब्लॉग भी यहीं से अपलोड कर सके तो लाइव वहाँ से कर दूँगी। खर्राटों की आवाज़ सुनो गाइज। <laughs> मैंने वाइट पहना है तो बंदे ने भी वाइट पहना है, मैंने वाइट पहना तो मेरे बंदे ने भी वाइट पहना है।
ऑन कैमरा ऑन।
और देखो
आपके बच्चे ने भी वाइट पहना है। नहीं, क्रीम है मतलब ऑफ वाइट है।
खड़ा होके दिखा, हैंडसम लग रहा है बच्चा मेरा, हैंडसम लग रहा है, पूछो मत आज तो, बस पूछो मत, बहुत अच्छा लग रहा है। और हाँ, हर बार की तरह मेरे साथ फिर से यही वाली कॉमेडी हो गई है। जब मैं बॉम्बे गई थी, आपको याद, अरे विवेक खराटे बंद करो। <laughs> आपको याद है जब मैं बॉम्बे गई थी तभी भी मैं अपने ट्रेडिशनल पे या मतलब कुछ स्लीपर वगैरह ले जाना भूल गई थी, याद आया? वहाँ हम ढूंढ रहे थे खरीदने के लिए, सेम हो गया है। मैं एक्चुअली हम लोग यहाँ से आगे जा रहे हैं तो मैंने सिर्फ लॉन्ग बूट और अपने बूट्स और स्पोर्ट शूज़ ही रखे थे, और यहाँ ये सूट रखा मैंने माता जी के मंदिर के लिए, ये तो मैं भूल ही गई। तो अब मेरे पास कुछ नहीं है, तो मैंने <laughs> इसी सूट के साथ देखिए मेरे नाइकी के शूज़ पहने हैं। अब जैसे भी लग रहे हैं वैसे अच्छे लग रहे हैं, स्पोर्टी लग रहे हैं। और साथ में मेरा ये बैग लिया है जो मैं हमेशा वहाँ से मतलब जो लेके आई हूँ, ये वाला मेरा पर्स काइंड ऑफ। और पहले जाएंगे हम माता जी के दर्शन करने, फिर देखेंगे वहाँ से कहीं और जाएंगे। तो वैसे कई सारी जगह है जो हमें कवर करनी है। यहाँ का 17 का मार्केट मैंने आपको बताया था ना कि मैं चंडीगढ़ में रह चुकी हूँ 2.5 साल, अब से बहुत साल पहले जब मेरी फर्स्ट वेडिंग हुई थी तो पहले मैं यहीं पे थी 2.5 साल, तो मुझे सारी चीज़ें पता है।
मम्मी
17 का मार्केट इनको दिखाना है मुझे, इनको 22 के मार्केट से शॉपिंग करवानी है, इसके थर्मल लेने हैं मुझे, और 19 का मार्केट है पालिका बाज़ार, सदर बाज़ार, ये सब कवर करना है। तो देखते हैं कैसे करते हैं।
मम्मी भी पहने हुए भी कुछ और नहीं लाई, शूज पहने मैंने भी न्यू
इसने भी कुर्ती पहनी है, पीछे जाके दिखाओ, बहुत अच्छी लग रही है बच्ची हमारी, सोना सा बच्चा लग रहा है, सुंदर सा।
ये कुर्ती, जीन्स और नीचे वाले शूज।
अभी 2-4 हम लोग फोटो खींचेंगे और इसके बाद जाएंगे मंदिर। और ये मंदिर बहुत ज़्यादा फेमस है, इनकी बहुत मान्यता है मनसा माता की, तो आप लोग भी साथ साथ दर्शन कर लीजिएगा। विवेक उठ जाओ, चलो let's go. मुझे ये अपलोड करते करते नहा धो के तैयार होते मैं आपको बोलती हूँ टाइम, यस 2 बज गए हैं। तो 2 बजे पहले मैंने यहाँ से टैक्सी बुलाने का सोचा था होटल से, बट इन लोगों ने मुझे बहुत ज़्यादा कॉस्टली बोला। यार कहीं भी आप जाओ ना, पहले ऊबर और उसमें ज़रूर चेक करना। आप लोगों को भी मैं यही सजेस्ट करूँगी। हम लोग तो डन ही कर रहे थे, लेकिन पता नहीं मेरे माइंड में कहाँ से आया, मैंने कहा आप एक बार ऊबर पे चेक कर लो। विवेक ने ऊबर में चेक किया तो हाफ से भी हाफ प्राइस बता रहा है, तो मतलब हद हो जाती है ना, मतलब है ना। तो हम लोग ऊबर से जा रहे हैं वहाँ पे, फिर देखते हैं आगे कहाँ जाते हैं। फिलहाल कुछ फ़ोटो खींच लेते हैं और फिर हम बाहर निकलते हैं। जैसे ये पड़े ना, ऐसे मेरा भी अभी गर्म पानी से नहा के मन किया सो जाऊँ, लेकिन फिर अगर मैं सो गई तो दर्शन वगैरह रह जाएंगे। और मैं यहाँ पे सिर्फ इसीलिए रुकी हूँ क्योंकि मुझे ये वाले मंदिर के दर्शन करने थे। मनसा माता एक हरिद्वार में है और एक यहाँ पे भी है, और दोनों की ही बहुत मान्यता है। गाइज आपके जीजू भी उठ गए हैं।
नींद निकाली है इन्होंने, बीवी का इंतज़ार करते करते नाराज़ भी हो गए थे मुझसे। इनको आते के साथ तैयार होके जाना था बाहर, लेकिन अब मैं क्या करूं, मेरी एडिटिंग मुझे बहुत प्यारी है because मुझे आप लोगों की बहुत चिंता रहती है और ख़ुद की भी रहती है। मुझे लगता है कि एक दिन भी मैं गैप नहीं देना चाहती व्लॉग्स में, एक्चुअली बात यह है। बट अब इनको बुरा लग गया है थोड़ा सा, चलो इनको लेके चलते हैं बाहर, थोड़ा सा घुमा के लाते हैं, इनका मूड ठीक हो जाएगा। रूम बहुत अच्छा लगा हम लोगों को। अगर आप लोग भी कभी चंडीगढ़ वगैरह आ रहे हो तो ये वाला रूम ट्राई कर सकते हो, होटल पिकाडली।
तो हम लोग पहुंच गए थे फाइनली पंचकुला। चंडीगढ़ से पंचकुला दूर नहीं है। पंचकुला वैसे देखा जाए तो एक अलग सिटी है, लेकिन चंडीगढ़ से बिल्कुल लगी हुई है। तो 15 से 15 मिनट का रास्ता होगा, वो तय करके हम लोग पहुंच गए थे पंचकुला। यहाँ पे है ये शॉप जहाँ से हम लोग सब कुछ ले रहे थे मंदिर के लिए, प्रसाद वगैरह। और मैं इतने साल बाद आई हूँ ना, तो मुझे यहाँ के इतना अच्छा लग रहा है गाइस, बहुत अच्छा लग रहा है। क्योंकि जब मैं चंडीगढ़ में रहा करती थी तो मैं बहुत फ्रीक्वेंटली यहाँ दर्शन करने आती थी। और यहाँ का जो मेन अट्रैक्शन है वो है यहाँ का भंडारा। यहाँ पे भंडारा चलता है, 3 से 4 भंडारे चलते हैं जहाँ पे कांस्टेंट लोग आके खाना खाते रहते हैं। तो कढ़ी चावल वगैरह का भंडारा होता है। मेरा मन तो बहुत ही था यहाँ पे भंडारा खाने का, लेकिन जब मैं पहुँची थोड़ी सी लेट हो गई थी। भंडारा सिर्फ 3 बजे तक होता है दोपहर को, और मुझे 3 अभी बजने वाले थे, लेकिन पहले तो मैं दर्शन करूँगी ना, बाद ही में मैं प्रसाद खाने जाने वाली हूँ, तो शायद तो मुझे भंडारा आज नहीं मिलने वाला। लेकिन कोई बात नहीं, अगर मैंने दर्शन भी कर लिए तो मैं बहुत ही खुद को खुशकिस्मत समझूंगी। और ये मनसा माता का मंदिर हरिद्वार में भी है, यहाँ पे भी है, और काफ़ी मान्यता है इस मंदिर की भी। नवरात्रों में यहाँ काफ़ी भीड़ रहती है गाइस, बहुत ही ज़्यादा भीड़ रहती है मतलब यहाँ पे।
माता के मंदिर यहाँ से थोड़ा सा वॉक करके जाना है, तो वॉकिंग कर रहे हैं। तकरीबन बहुत सारे सालों के बाद यहाँ आई हूँ मैं, और मेरा बहुत मन था कि मैं दर्शन करके ही जाऊँ। मुझे दर्शन मिल रहे हैं, अच्छा लग रहा है। सामने मंदिर है, आपको दर्शन करवाती हूँ।
तो दो तरफ से एंट्री है, हमने बैक साइड पे से एंट्री किया है, एक सामने से एंट्री है। काफ़ी सारे स्टेयर्स हैं, इतने भी नहीं है कि चढ़ ना सके, कोई भी आराम से चढ़ सकता है। और ये है मेन मंदिर, और काफ़ी लाइन लगी हुई थी तो हम लोगों को भी ऑब्वियसली क्यू में ही खड़ा होना पड़ेगा। और दर्शन मैं आपको करवाती हूँ। पहले जब स्टार्टिंग में हम यहाँ पे गए ना तो भीड़ इतनी थी कि मतलब खड़े नहीं रहने दे रहे थे दर्शन करने के लिए सामने की साइड से, लेकिन फिर बाद में मैंने ठीक से दर्शन किए थे, तब मैं आपको भी दर्शन करवाऊंगी। वैसे दर्शन मतलब क्या बोलते हैं, फोटोग्राफी वीडियोग्राफी करना मना था, लेकिन मैंने फिर भी आप लोगों के लिए कैसे भी करके थोड़ा सा शूट किया है। तो हम लोग यहाँ क्यू में लगे थे और दोनों ने वाइट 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 पहना है और अभी ने ऑफ वाइट पहना हुआ है। और जब हम मंदिर में थे ना तब एक बहुत ही अच्छी बात हुई है, कोई मिला था हमें यहाँ पे, मैं आपको बताऊंगी। तो ये देखिए यहाँ इन्होंने हमें खड़े नहीं रहने दिया था, तो मैं आपको don't worry बाद में दर्शन करवाती हूँ। मैं दोबारा से यहाँ पीछे की साइड ना बहुत बड़ा मंदिर बना हुआ है, ये पीछे की साइड और भी एक मंदिर है और बीच में यहाँ पे देखिए सब धागा बांधते हैं, मन्नत का धागा बोलते हैं ना, वो बांधते हैं। तो बाद में मैं लौट के फिर से जाऊँगी तब आपको ठीक से दर्शन करवा दूँगी, ठीक है, आप बने रहना vlog पे। तो यहाँ पे ना मैंने एक बार मन्नत ली थी, जब मैं यहाँ रही थी ना, 2.5 साल रही थी मैं शादी के बाद, तभी एक मन्नत ली थी मैंने। मैं आपको क्या झूठ बोलूँ, मेरी बड़ी बेटी के लिए ही मन्नत ली थी मैंने। तो तभी मैंने यहाँ पे एक धागा बांधा था। तो कहते हैं ना मन्नत उतारनी ज़रूरी होती है, तो मैं तो दोबारा कभी आई ही नहीं यहाँ पे, तो अब आई हूँ डायरेक्ट। तो वो मन्नत का धागा मैं ओपन कर रही थी, वो धागा खोल देते हैं, छोड़ देते हैं, मतलब आपकी मन्नत का जो भी कोई धागा हो वो जाके छोड़ना पड़ता है। तो वो मैं अब जाके यहाँ आ सकी हूँ, तो वो काम भी मेरा ज़रूरी था। वो करने के बाद फिर बैक साइड में एक और मंदिर है माता जी का, ये देखिए कितना बड़ा बना हुआ है। ये मंदिर काफ़ी सारे एरिया में बना हुआ है और बहुत सारे लोग दूर दूर से यहाँ दर्शन करने आते हैं। तो बस इस मंदिर के अभी हम दर्शन करेंगे और फिर बाद में मैं आपको मेन जो मंदिर है ना वहाँ के दोबारा से दर्शन करवाऊँगी। और चंडीगढ़ में तो अभी मैं जब लौटूंगी ना मेरे वेकेशन से, तो भी मैं 2 दिन चंडीगढ़ में रुकने वाली हूँ। और तब मुझे एक सब्सक्राइबर से भी मिलना है, जो मेरी एक सब्सक्राइबर यहाँ रहती है, निशा अरोड़ा, मेरे मुंह से आपने नाम भी सुना होगा, वो चंडीगढ़ में है, उनको कांटेक्ट करूँगी, उनसे भी मिलना है। और यहाँ से फिर हम जब नीचे उतरे तो फिर मैंने विवेक को बोला कि चलो कुछ पिक्स क्लिक कर लें, और ठंड काफ़ी है यहाँ पे चंडीगढ़ में काफ़ी ठंड है, मतलब हमारे गुजरात में तो इतनी पड़ती नहीं है, लेकिन यहाँ नॉर्थ इंडिया में तो ठंड स्टार्ट हो चुकी है, जो लोग यहाँ के हैं उनको पता ही होगा। तो यहाँ पे हमने कुछ फ़ोटो क्लिक किए हैं जो मैं vlog के एंडिंग में लगा दूँगी, आप लोग देख लेना। बहुत ही प्यारे प्यारे से पिक्चर्स हमने क्लिक किए थे। और अब हम यहाँ से जा रहे थे वापस मेन मंदिर की तरफ, क्योंकि मुझे अभी मेरा मन नहीं भरा है। एक्चुअली ना मेरे आँख में आंसू से आ गए क्योंकि मैं ठीक से दर्शन नहीं कर पाई थी, तो मेरा मन है दोबारा दर्शन करने का। तो देखिए साइड पे से ना एक विंडो थी जहाँ उन्होंने कहा कि आप यहाँ खड़े हो सकते हो, तो अब जाके मेरे मन को शांति हुई है। यहाँ पर हम लोग करीब 5 मिनट में बैठी और मैंने प्रार्थना की माता रानी से, और बच्चों को भी दर्शन करवाए, विवेक को भी दर्शन करवाए। और दर्शन करके जब मैं हटी तो अचानक से मुझे ना इन्होंने आके पूछा कि क्या आप वही रुचि हो जो यूट्यूबर हैं? तो मैंने बोला हाँ। अरे इतना अच्छा लगा, my God, ये पूरी फैमिली साथ में आई थी और इन लोगों ने इतनी इज्जत दी, मतलब अचानक से कोई ऐसे मिल जाए जो इतना प्यार दे, my God, एक पल के लिए लगा कि यार रुचि सच में मतलब तुमने कुछ किया लाइफ में। मतलब ये उनके साथ एक थे एजेड आंटी, उनके मैंने पाँव छुए, उनका आशीर्वाद लिया। और ये लोग सब मेरे सब्सक्राइबर हैं और इनके हस्बैंड भी साथ में थे और फादर भी थे, देखिए साइड पे खड़े हैं। और इनके फादर ने मुझे एक चीज़ बोली उस दिन, मुझे बहुत अच्छा लगा। मुझे बोले आपकी वजह से यूट्यूब is rocking, आपकी वजह से यूट्यूब बेस्ट है। इतना अच्छा लगा ये वर्ड सुन के, मैं आपको क्या बताऊं। इन लोगों ने दिल जीत लिया। हम लोग 5 से 10 मिनट तक खड़े थे साथ में, और बहुत अच्छा लगता है जब ऐसे अचानक से कोई सब्सक्राइबर या आपको कोई फॉलो करता है वो मिल जाए तो। गाइज़ मैं आपको एक और चीज़ बता देती हूँ, जब मैं ये वॉइस ओवर कर रही हूँ उस दिन मेरे इंस्टा पे 1,99,000 फॉलोअर हो चुके हैं, यानी 2 लाख हिट करने वाली हूँ मैं इंस्टा पे भी। तो बहुत अच्छा लगा इन लोगों से मिलके और इन्होंने बहुत प्यार से बात की। और फिर इसके बाद हम लोग ने एक फ़ोटो खिंचवाया, ग्रुप फ़ोटो। इनके हस्बैंड भी अभी आएंगे फ़ोटो में, और बहुत अच्छा लगा मिलके। और यहाँ से फिर हम वापस निकल पड़े उनसे मिलने के बाद। काफ़ी टाइम हमने स्पेंड किया, 10 से 15 मिनट। इसके बाद हम निकले पंचकुला में ही, मतलब पंचकुला में है ना मनसा माता का मंदिर। चंडीगढ़ पंचकुला मिला हुआ है, दूर दूर बिल्कुल नहीं है। पंचकुला भी काफ़ी ब्यूटीफुल बना हुआ है, आप खुद ही देख लीजिए। सो पंचकुला का जो मार्केट है वहाँ पे सिंधी स्वीट्स करके है, तो विवेक ने गूगल पे सर्च किया था। भूख लगी थी ज़ोरों से, तो हमने कहा चलो कुछ खा लेते हैं, क्योंकि दर्शन वगैरह करते हमें तकरीबन 4 साढ़े 4 का ये वक्त होगा। तो भूख लगाई थी ज़ोरों से, क्योंकि ब्रेकफास्ट ही हमने सिर्फ किया था बस, और कुछ नहीं खाया। लंच का तो टाइम ही नहीं मिल पाया, हम मंदिर जो निकल गए थे और भंडारा हमें मंदिर में मिला नहीं, हमारी किस्मत में नहीं था। <laughs> अब मैं जब वापस आऊँगी मेरे वेकेशन से, तब चंडीगढ़ में 2 दिन रुकने वाली हूँ, तब अगर मुझे भंडारा मिल गया तो ज़रूर से मैं दोबारा दर्शन करने जाऊँगी। तो यहाँ हम सिंधी स्वीट पे आ गए थे। वैसे सिंधी स्वीट है बहुत महंगा, ये अंदर जाके हमें पता चला, हमें पहले नहीं पता था, लेकिन भूख इतनी ज़ोरों से लगी थी, हमने वहीं खा लिया फिर। और वैसे भी यहाँ चंडीगढ़ साइड में मतलब सिंधी स्वीट्स बहुत ज़्यादा फेमस है, हर एक सिटी में ऑलमोस्ट होता है। चंडीगढ़ में भी इनकी 2 से 3 ब्रांचेज़ हैं। तो चलो फिर अंदर चलते हैं, कुछ खा लेते हैं, भूख लगी हुई है। I think आपको व्लॉग्स पसंद आ रहे होंगे। और ये vlog है 26 अक्टूबर का, यस 26 अक्टूबर का vlog है ये। और ठीक है लेट हो गए हैं मुझे पता है, लेकिन अब वेकेशन पे हूँ तो फिर लंबे व्लॉग्स डाल नहीं पा रही हूँ। लंबे व्लॉग्स डालूँ तो अपलोडिंग मुश्किल हो जाती है, बल्कि छोटे व्लॉग्स में भी कभी कभी बड़ी मुश्किल हो जाती है। हमें यहाँ पे कवरेज वगैरह नहीं मिलता, वाईफाई नहीं मिलता, 4G के ऊपर मुझे अपलोड करना पड़ता है, बड़ी मुश्किल से अपलोड होता है। आपको पता है मेरे वेकेशन पे मैं 2 से 3 घंटा रूम पे एक्स्ट्रा इसीलिए बैठती हूँ, घूमने भी बाद में जाती हूँ कि पहले कैसे भी करके अपलोड कर दूँ। तो ये दिक्कतें आ रही हैं गाइस, सो आप I hope कि आप समझ पाएंगे और माफ़ करेंगे इस बात के लिए कि व्लॉग्स थोड़े 4-5 दिन लेट हैं, बट 3-4 दिन तो वैसे भी मेरे लेट होते ही हैं। और यहाँ पे विवेक सब मेन्यू वगैरह पसंद कर रहे थे, मतलब बहुत सारी चीज़ें थी यहाँ पे, चाट पकौड़ी बहुत सब कुछ था खाने के लिए। एंड इसके बाद हम लोग पानी पूरी पता करने आए <laughs> कि खड़े रह के खाएँ या वहाँ पे मंगाएँ, तो उन्होंने कहा वहीं पे मंगा लो, हम आपके उस पर भेज देते हैं, वहीं ऑर्डर कर दो। तो वहीं बैठ के हम ऑर्डर कर रहे थे। और इसका इंटीरियर बहुत अच्छा है सिंधी स्वीट्स का, सीरियसली। और मेरे साथ में कोई आया है गाइस, कोई आया है, मैं आपको बताती हूँ अभी कौन आया है मेरे साथ। वैसे समझ ही गए होंगे लोग। <laughs> जब मैं उनको travel पे लाती हूँ तो उनका खिलाना पिलाना भी तो ज़रूरी है ना, उनको मैं कैसे छोड़ सकती हूँ रूम पे अकेला। और मेन मंदिर आना था तो उनको साथ लाना था। और यहाँ पे मैं एक्चुअली लस्सी के बारे में बात करी थी, यहाँ की लस्सी फ़ेमस है, 3 से 4 तरह की लस्सी मिलती हैं, तो वही। और साथ में लड्डू के बारे में पूछ रही थी, लड्डू का order करना है।
This is Panchkula sector 11। यहाँ का सिंधी स्वीट्स बहुत फेमस है। तो हम लोग मेरे बच्चे के साथ, मेरी बीवी के साथ हम लोग यहाँ पे।
दर्शन करके डायरेक्ट आए हैं, भूख लग रही है बहुत जोर से। हमने कहा चलो कुछ स्नैक्स खा ले, तो पानी पूरी और क्या ऑर्डर कराए इन्होंने, 2-4 चीज़ें ऑर्डर कर।
राज कचौरी यहाँ की बहुत फेमस है, चाट के लिए बहुत फेमस है।
हाँ
और मेरी बच्ची ने पता नहीं क्या किया है। बच्चे आपने क्या किया?
ऑर्डर क्या किया है?
हमने 3 राज कचौरी चाट करी है जो मेरे पापा और अभी की है। मम्मी के लिए गोलगप्पा है और हम तीनों की लस्सी है, जिसमें अभी मैंगो लस्सी नहीं लेगा, वो हम तीन की है।
और दीदी जी की पानी पूरी।
अगर आप भी कभी यहाँ आए ना पंचकुला साइड तो ये सिंधी स्वीट्स ट्राई करना, चंडीगढ़ वाला सिंधी स्वीट्स भी।
आप कभी भी चंडीगढ़ जब भी आए, आप जब भी चंडीगढ़ आओ तो प्लीज़ यहाँ आना, बहुत दूर नहीं है।
हाँ
आप अगर उबर से आते हो तो 112 115 रुपया कुछ होता है। बेस्ट, लेकिन काफ़ी अच्छा बेस्ट एम्बियंस है।
तो जी हाँ, इनके लिए लड्डू का ऑर्डर करना है। ये हमारे साथ में आए हैं, यहाँ पे मंदिर आई थी तो ऑब्वियसली उनको लाना ही था साथ में, तो साथ में लेके आई हूँ और उनके लिए मैंने यहाँ लड्डू ऑर्डर किया है। यहाँ लड्डू काफ़ी अच्छे मिलते हैं, सिंधी स्वीट्स है ना, तो मोतीचूर वगैरह के लड्डू तो ऑब्वियसली अच्छे ही मिलेंगे। तो ऑर्डर किया है उनके लिए और आ गया है लड्डू। तो पहले मैं उनको भोग लगा रही हूँ और इसके बाद फिर हम लोग जो भी खाना है खाएँगे। तो ये लड्डू मैंने उनको भोग लगा दिया, लेकिन लड्डू में से एक छोटा लड्डू बना के ना, वो पता है ना उनके हाथ में लड्डू होता है, तो उन्हीं को बस मैं खिला रही थी। एंड I hope कि आपको चंडीगढ़ के व्लॉग्स अच्छे लगेंगे और आने वाली मेरी वेकेशन के व्लॉग्स भी अच्छे लगेंगे। जनरली वेकेशन के vlog जितने भी यूट्यूबर्स हैं, व्लॉगर्स हैं, सभी के 5-6 दिन लेट आते हैं, क्योंकि जब वो वेकेशन पे होते हैं कुछ लोग तो बिल्कुल अपलोड ही नहीं करते उस टाइम पे, घर जाके करते हैं। बट मैं फिर भी सोचती हूँ यार ज़्यादा डिले ना हो जाए। अच्छा चलिए, यहाँ पे मैंने मैंगो लस्सी ऑर्डर करी है और वही हम लोग एंजॉय कर रहे हैं। I hope कि आज का vlog आपने एंजॉय किया हो। छोटा सा मनसा माता के दर्शन आपने भी कर लिए होंगे। भाई जो भी मांगना है मांग लीजिए, मनसा माता सबकी मनोकामना पूरी करे जैसे मेरी की थी। तो चलिए फिर इस vlog को मैं यहीं एंड करती हूँ और जो फ़ोटोज़ मैंने आज के दिन क्लिक किए थे वो मैं सब अभी यहाँ पे साइड पे लगा दूँगी। मनसा माता के टेम्पल के भी किए थे और यहाँ पे हम बैठे हैं खाने के लिए। इसके बाद हमने इवनिंग में क्या किया वो आपको नेक्स्ट vlog में देखने के लिए मिलेगा। और वो इवनिंग का vlog सिर्फ इवनिंग में ख़त्म नहीं होगा, वो नेक्स्ट डे पे जाके ख़त्म होगा, हम जहाँ जा रहे हैं हमारी फाइनल डेस्टिनेशन पे। सो मैं ट्राई करूँगी कि दिन में 2 vlog डाल सकूँ, बट बड़ा मुश्किल हो जाता है यार, सच में ट्रैवलिंग में हो जाता है, माफ़ कर दीजिएगा। तो ये कुछ पिक्चर्स मैं एंडिंग में लगा रही हूँ। ये हमने क्लिक किए थे मनसा माता के टेम्पल पे, ये बच्चों के फ़ोटोज़ हैं सिंधी स्वीट्स के, एंड ये कुछ फ़ोटोज़ हैं हमारे होटल के। सो अगर vlog पसंद आया है छोटू छोटू सा लाइक कर दीजिएगा। और ये है मेरे सब्सक्राइबर्स मेरे साथ, मतलब उन्होंने शौक दे दिया, मतलब जिस तरह से वो आके बोले ना, oh my god love you. अगर आप ये vlog देख रहे हो, thank you इतनी इज्जत देने के लिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट vlog में। Love you, take care, bye.